जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel Abhyas online class में। दोस्तों मैं हूं कृष्णा और हम लोग तैयारी कर रहे हैं शिक्षक पात्रता परीक्षा की। अगर दोस्तों अगर आप वर्ग दो की तैयारी कर रहे हो, वर्ग दो के लिए फॉर्म अप्लाई किए हो और सोशल साइंस सब्जेक्ट का चयन किए हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। दोस्तों हम इस वीडियो में बात करेंगे संविधान के पचास महत्वपूर्ण प्रश्न, सभी प्रश्न जो रहेगा सभी वन लाइन प्रकार का क्वेश्चन रहेगा। और दोस्तों ये इस वीडियो सीरीज का ग्यारहवां पार्ट है। अगर आप मेरे पूरा दस पार्ट नहीं देखे हो तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ पर जाके आप उन सभी वीडियो को आसानी से वॉच कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों मैंने बाल विकास, हिंदी और पर्यावरण, गणित और गणित मैथ्स के बहुत सारे ट्रिक है और इसके अलावा प्रैक्टिस सेट भी अपलोड कर चुका हूँ टी से संबंधित। तो अगर नहीं देखो तो मैंने उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ पर जाके आप उन सभी वीडियो को आसानी से वॉच कर सकते हो। दोस्तों अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर ले, ताकि दोस्तों इसके द्वारा अभी जैसे ही वीडियो अपलोड करूंगा नया वीडियो तो नोटिफिकेशन के रूप में आपके पास जल्दी ही पहुंच जाएगा। तो इस नोटिफिकेशन बेल को दबाना बहुत अनिवार्य रहेगा दोस्तों, तो ज़रूर से प्रेस कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का ये पार्ट जिसमें हम लोग पचास प्रश्न पढ़ेंगे। पहला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश को राज्य का दर्जा कब प्रदान किया गया था? दोस्तों हिमाचल प्रदेश को राज्य का जो दर्जा मिला है वो उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में मिला है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, पहला जो है संविधान संशोधन अधिनियम कब लाया गया था? दोस्तों भारत संविधान संशोधन जो है प्रथम बार लाया गया है वो है उन्नीस सौ इक्यावन में, और इसी उन्नीस सौ इक्यावन को पहला संविधान संशोधन के नाम से जाना जाता है और इसके तहत नौवीं अनुसूची को इसमें संविधान में जोड़ा गया। दोस्तों जब संविधान बना था उस समय कुल आठ अनुसूची इसमें शामिल थी। अगर वर्तमान में अनुसूची की बात करें तो कुल बारह अनुसूची है जो अभी वर्तमान में भारत संविधान में है। तो लेकिन जो पहला संविधान संशोधन है उसमें नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया था और उन्नीस सौ बावन में दोस्तों दूसरा संविधान संशोधन हुआ था जिसके तहत दसवीं अनुसूची को जोड़ा गया था। अब दोस्तों इसके अलावा जो पहला संविधान संशोधन है उसमें जमींदारी जो प्रथा है उसको पूरी तरह से हटा दिया गया था। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, राष्ट्रपति पद के निर्वाचन हेतु उम्मीदवार को अधिकतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो राष्ट्रपति के लिए अधिकतम आयु निश्चित नहीं किया गया है दोस्तों, तो उसके लिए कोई सीमा नहीं है, है ना। तो इसके लिए केवल कौन सी आयु निश्चित की गई है? मिनिमम, जो कितना होना चाहिए? पैंतीस वर्ष का मिनिमम आयु उनको होना चाहिए। अगला प्रश्न देख लेते हैं, किस वर्ष जो है गांधी जयंती के दिन केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण की स्थापना की गई थी? तो दोस्तों उन्नीस सौ पचासी है, उस समय केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण की जो है स्थापना की गई है। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, लोकसभा का सचिवालय किसकी देखरेख में कार्य करता है? तो दोस्तों संसदीय मामलों के जो मंत्री होते हैं उन्हीं के देखरेख में लोकसभा का सचिवालय जो है कार्य करता है दोस्तों। अगला प्रश्न देख लेते हैं, राज्यपाल सोने के पिंजड़े में निवास करने वाली चिड़िया के समतुल्य है, यह कथन किसने कहा? दोस्तों ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत बार कॉम्पिटिशन एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो दोस्तों सरोजिनी नायडू है जो प्रथम बार महिला राज्यपाल बनी थी उत्तर प्रदेश की, उस समय उन्होंने कार्यभार को संभाला और अपने जो है अनुभवों से उन्होंने कहा कि जो राज्यपाल होते हैं वो सोने की पिंजरा के समान और जो है पिंजड़े में निवास करने वाली चिड़िया के समतुल्य होते हैं, क्योंकि वो जब कार्यभार संभाल रही थी राज्यपाल के पद पर तो उन्हें ऐसा लगा कि उसके हाथों में कुछ नहीं है, वो कुछ डिसीजन नहीं ले सकते बिना मुख्यमंत्री के, बिना कैबिनेट मंत्री के। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, देश के किस राज्य में सर्वप्रथम गैर कांग्रेसी सरकार गठित हुई? तो दोस्तों प्रथम जो है गैर कांग्रेसी सरकार गठित हुई है उन्नीस सौ सत्तावन में केरल में। अब दोस्तों इसमें आया है शब्द गैर कांग्रेसी, तो दोस्तों गैर कांग्रेसी क्या होता है? जो कांग्रेस का सदस्य ना हो वही क्या कहलाएगा? गैर कांग्रेसी कहलाएगा। दोस्तों अगर आप बीजेपी से बिलोंग करते हो या आम आदमी जनता पार्टी से या समाजवादी पार्टी से या बहुजन समाजवादी पार्टी से बिलोंग करते हो तो आप क्या कहलाओगे? गैर कांग्रेसी कहलाओगे। तो दोस्तों इस तरह से क्या होता है, वो गैर कांग्रेसी शब्द का अर्थ है। तो पहला, पहला गैर कांग्रेसी संगठन जो आयोजित किया गया था, जो हुआ था राज्य में नियुक्ति, वो हुआ था उन्नीस सौ सत्तावन में केरल राज्य में। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, किस राज्य की विधान परिषद की संख्या सर्वाधिक है? तो दोस्तों किस राज्य की विधान परिषद की संख्या सबसे ज़्यादा सर्वाधिक है? वो है उत्तर प्रदेश की। और अगर बात करें सबसे कम विधान परिषद की सदस्यों की संख्या, तो दोस्तों वो है जम्मू कश्मीर की, है ना। जम्मू कश्मीर सबसे कम विधान परिषद की संख्या है, सदस्यों की संख्या है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रत्येक राज्य में अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजातियों की सूची तैयार करते हैं दोस्तों, तो ये कौन तैयार करता है? तो दोस्तों प्रत्येक राज्य के राज्यपाल के परामर्श से राष्ट्रपति द्वारा ये तैयार किया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, राज्य जो है भारतीय संविधान में तीन अनुसूची जो है तीन सूचियों की व्यवस्था कहाँ से ली गई है? दोस्तों आप तीन अनुसूची जो है सूचियों की व्यवस्था की गई है वो भारत सरकार अधिनियम जो है इंडियन एक्ट 1935 के नाम से जिसे जाना जाता है, वहीं से इसे लिया गया है। दोस्तों इसमें तीन सूची है, जिसमें क्या है, तीन सूची आप पढ़े होंगे, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। तो दोस्तों इसी तीन सूची की इसमें बात कही जा रही है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, किस वर्ष सिक्किम को राज्य का दर्जा मिला था? तो दोस्तों 1975 ईस्वी में सिक्किम को राज्य का दर्जा दिया गया था। अगला प्रश्न देख लेते हैं, जनता पार्टी के शासन के दौरान भारत के राष्ट्रपति कौन थे? तो दोस्तों जब जनता पार्टी भारत में शासन कर रही थी उस समय जो वहाँ भारत के जो राष्ट्रपति थे वो नीलम संजीव रेड्डी थे। अगला प्रश्न देख लेते हैं, कौन सा विधेयक धन विधेयक होगा या नहीं, इसका निर्णय कौन करेगा? तो दोस्तों लोकसभा का जो अध्यक्ष होता है वही निर्णय करता है कि कौन सा विधेयक धन विधेयक है कि कौन सा धन विधेयक नहीं है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, दल बदल के संबंधित किसी प्रकार का विभाग विवाद होता है उस पर अंतिम निर्णय किसका होता है? तो दोस्तों दल बदल जो कानून होता है जो अनुसूची 10 में वर्णित है, जो संविधान संशोधन के तहत दूसरे संविधान संशोधन के तहत इसे जोड़ा गया है, वो भी कब? उन्नीस सौ बावन ईस्वी में इसे जोड़ा गया है। तो दोस्तों उस समय किसमें दल में परिवर्तन किया जाता है किसी सदस्य द्वारा ऐच्छिक अनुसार, तो उस समय विवाद की स्थिति आ जाती है, तो उस समय जो होता है संसद के अध्यक्ष जो होते हैं उसका निपटान करता है, चाहे वो लोकसभा के लिए हो सकता है, वो राज्यसभा के लिए भी हो सकता है। अगर लोकसभा के लिए जो समस्या आएगी तो वो लोकसभा का जो है अध्यक्ष निपटान करेगा। अगर राज्यसभा में ऐसी स्थिति आती है तो राज्यसभा के अध्यक्ष मतलब उपराष्ट्रपति इसका जो है निर्णय लेगा। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, 1922 में किस व्यक्ति ने मांग की थी कि भारत की जनता स्वयं अपने भविष्य का निर्धारण करेगी? तो दोस्तों महात्मा गांधी है जिन्होंने 1922 में जो है व्यक्ति की मांग के जो इसके लिए भारत की जनता के लिए स्वयं को भविष्य के निर्धारण के लिए मांग की बात कही थी महात्मा गांधी के द्वारा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, संसद पर होने वाले खर्चों का नियंत्रण किसके ऊपर होता है? तो दोस्तों किसका, इसका नियंत्रण किसके ऊपर ऊपर होता है? तो नियंत्रण एवं महालेखक परीक्षक, जिसे कैग के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों, इसके हाथों में होता है संसद के खर्चे का जो पूरी है देख रेख। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, राज्यसभा की पहली महिला महासचिव कौन बनी थी? तो दोस्तों वी एस रमा देवी है जो राज्यसभा की पहली महासचिव के रूप में नियुक्त हुई थी। अगला प्रश्न देख लेते हैं, पांडिचेरी को किस वर्ष भारतीय संघ में सम्मिलित किया गया? दोस्तों उन्नीस सौ बासठ में पांडिचेरी को भारतीय संघ में सम्मिलित किया गया और इसे दोस्तों राज्य का दर्जा ना देते हुए केंद्र शासित प्रदेश के दर्जा के रूप में इसे दिया जाने लगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, भारत का संविधान भारत को किस प्रकार वर्णित करता है? तो भारत का संविधान भारत को वर्णित करने के लिए राज्यों का संघ के रूप में इसे वर्णित करता है दोस्तों, और साथ ही साथ उसमें केंद्र शासित प्रदेश भी शामिल हो जाते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं, वह कौन सी सभा है जिसका अध्यक्ष वह सदस्य का जो है उस सदन का सदस्य नहीं होता? तो दोस्तों वह अध्यक्ष होता है राज्यसभा का अध्यक्ष। वो राज्यसभा का सदस्य ना होते हुए भी उस सभा का क्या होता है, वो अध्यक्ष होता है। और वो कौन है दोस्तों? वो है उपराष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति क्या होता है? राज्यसभा का सदस्य बिल्कुल भी नहीं होता, और लेकिन उसका क्या करता है, अध्यक्षता करता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, पूरे देश को कितने क्षेत्रीय परिषदों में बांटा गया है? तो पूरे क्षेत्र को जितने परि जो है पांच परिषदों में क्या किया गया है, बांटा गया है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्या पंचायतों को कर लगाने का अधिकार है? तो दोस्तों हाँ, बिल्कुल हाँ, वो अपने कार्य क्षेत्र में जितने भी कार्य करता है उस पर टैक्स लगाने का उसको पूरा अधिकार है, क्योंकि ये क्या दोस्तों पंचायती राज अधिनियम के तहत उसे पूरी मान्यता प्राप्त है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, जवाहरलाल नेहरू के निधन के पश्चात जो है किस उसके स्थान पर प्रधानमंत्री का जो पद है कौन लिया था? तो दोस्तों गुलजारी लाल नंदा है, जिन्होंने पंडित जवाहरलाल नेहरू के निधन के पश्चात प्रधानमंत्री के पद पर नियुक्त हुए थे। अगला प्रश्न देख लेते हैं, राजस्थान के पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत किस जिले से हुई? तो दोस्तों नागौर नामक जो जिला है जो कहाँ स्थित है, राजस्थान में हुई है। वहीं से क्या हुआ, पंचायती राज है सबसे स्टार्टिंग में ये हुआ है।
अगला प्रश्न देख लेते हैं, किसकी सिफारिश पर संविधान सभा का गठन किया गया? तो दोस्तों कैबिनेट मिशन योजना है जिसके तहत पर जो है संविधान सभा का गठन किया गया था। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, संविधान सभा में विभिन्न प्रांतों के लिए जो है दो सौ छियानवे सदस्यों का निर्वाचन होना था, इनमें से कांग्रेस के कितने प्रतिनिधि निर्वाचित होकर आए थे? तो दोस्तों इसमें दो सौ छियानवे निर्वाचित होना चाहिए था, हुआ था, है ना। उसमें से जो कांग्रेस थे वो कितने थे दोस्तों? 208, और जो दोस्तों जितने बच गए थे वो पूरे गैर कांग्रेसी थे। अगला प्रश्न देख लेते हैं, मुस्लिम लीग ने संविधान सभा का बहिष्कार किस कारण किया था? तो मुस्लिम लीग ने बहिष्कार करने का मुख्य कारण था दोस्तों उसके लिए एक अलग संविधान सभा, मुस्लिम लोग एक अलग से संविधान सभा को चाहते थे वो अपने धर्म के अनुसार, तो लेकिन ऐसा होना मुमकिन नहीं था दोस्तों। इस कारण क्या हुआ, वे पूरी तरह से बहिष्कार कर रहे थे। अगला प्रश्न देख लेते हैं, लोकसभा तथा राज्यसभा की संयुक्त बैठक कब होती है? तो दोस्तों लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक जो होती है संसद का जो सत्र जो स्टार्ट होता है उस समय होता है। और दोस्तों इसका जो पहला भाषण जो दिया जाता है वो राष्ट्रपति के द्वारा दिया जाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, किस व्यक्ति ने वर्ष 1922 में यह मांग की थी कि भारत के संविधान की संरचना हेतु गोलमेज सम्मेलन बुलाना जाना चाहिए? तो दोस्तों मोतीलाल नेहरू है जिन्होंने भारत को स्वतंत्रता के लिए और उसकी अलग से मांग के लिए, संविधान के मांग के लिए दोस्तों गोलमेज सम्मेलन बुलाने की यह मांग किया गया था 1922 में। तो दोस्तों अगला प्रश्न देख लेते हैं, कांग्रेस ने किस वर्ष किसी प्रकार के बाह्य हस्तक्षेप के बिना भारतीय जनता द्वारा संविधान के निर्माण की मांग को लेकर प्रस्ताव पारित किया गया? तो दोस्तों 1936 की बात है जब बाह्य बिना हस्तक्षेप के उन्होंने इस मांग को पारित, प्रस्ताव को पारित किया था। अगला प्रश्न देख लेते हैं, वर्ष 1938 में किस जो है व्यक्ति ने वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के गठन की मांग की थी? तो दोस्तों वयस्क मताधिकार में के अंतर्गत जो है जवाहरलाल नेहरू हैं जिन्होंने 1938 में इस संविधान सभा के में की गठन की मांग की थी। अगला प्रश्न देख लेते हैं, संविधान संशोधन कितने प्रकार से किया जा सकता है? तो संविधान संशोधन को करने का जो संविधान में वर्णित है दोस्तों वो है पाँच प्रकार से कुल मिला के उसे जो है संविधान संशोधित को किया जा सकता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार संविधान सभा में कुल कितने सदस्य होने थे? तो दोस्तों कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार संविधान सभा के कुल जो सदस्य हैं वो तीन सौ नवासी सदस्य हो सकते हैं दोस्तों इस कैबिनेट मिशन की योजना के अनुसार। अगला प्रश्न देख लेते हैं, संविधान सभा में, संविधान सभा के लिए चुनाव कब निश्चित हुआ? तो चुनाव जो निश्चित हुआ है दोस्तों वो जुलाई 1946 में निश्चित हुआ है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, किसी क्षेत्र को अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति क्षेत्र घोषित करने का अधिकार किसे है? राष्ट्रपति को है। दोस्तों मैं इसकी वीडियो में इसको एक बार फिर से बता चुका हूँ। अगला प्रश्न देख लेते हैं, संविधान सभा को किसने मूर्त रूप प्रदान किया था? तो दोस्तों जवाहरलाल नेहरू है जिन्होंने संविधान सभा को पूरी तरह से मूर्त रूप प्रदान किया था। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, संविधान सभा को किस देशी रियासत ने जो है प्रतिनिधि में भाग नहीं लिया था। तो दोस्तों वो जो रियासत था, देशी रियासत, वो था हैदराबाद, जिन्होंने संविधान सभा में पूरी तरह से भाग नहीं लिया था। दोस्तों इसका मुख्य कारण क्या था कि हैदराबाद रियासत के जो राजा थे वो अपना एक अलग से अपना शासन करना चाहते थे, वो किसी का गुलाम नहीं रहना चाहते थे। इस कारण क्या हुआ, वो उसमें भाग नहीं लिया, जिसके तहत दोस्तों सरदार वल्लभ भाई पटेल ने Police के साथ क्या मिल मिलकर उन्होंने इसको Police हथियार के पूरी तरह से भारत में इसे शामिल किया गया दोस्तों। तो ये Police केस के माध्यम से जो है हैदराबाद भारत में शामिल हुआ है, वो भी सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में। अगला प्रश्न देख लेते हैं, भारतीय संविधान में किस अधिनियम के ढांचे को स्वीकार किया गया था? तो, तो भारत सरकार अधिनियम 1935, इंडियन एक्ट 1935 में दोस्तों इसी के ढांचे पर यह भारत का ये जो है संविधान जो है ढांचे पर उसी स्वरूप में स्थित है। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, राष्ट्रपति चुनाव संबंधी मामले किसके पास भेजे जाते हैं? तो राष्ट्रपति चुनाव संबंधी मामले जो भेजे जाते हैं वो उच्चतम न्यायालय के द्वारा दोस्तों भेजा जाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, लोक प्रथम लोकसभा का अध्यक्ष कौन था? तो दोस्तों जी बी मालवंकर है, जो क्या है, जो लोकसभा का प्रथम अध्यक्ष के रूप में नियुक्त हुआ था दोस्तों। अगला प्रश्न देख लेते हैं, संविधान द्वारा प्रदत्त नागरिकता के संबंध में संसद ने एक व्यापक नागरिकता अधिनियम कब लाया? तो दोस्तों अगर नागरिकता के संबंध में अधिनियम जो लाया गया है वो 1955 को लाया गया। और दोस्तों नागरिकता के जितने भी क्वेश्चन आता है दोस्तों तो संविधान के भाग दो में पूरी तरह से वर्णित है। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री बनने की न्यूनतम आयु क्या है? तो दोस्तों प्रधानमंत्री बनने की जो न्यूनतम आयु है वो है 25 वर्ष। और दोस्तों अगर साथ ही साथ जो है राष्ट्रपति बनने के लिए जो न्यूनतम वर्ष है वो है 35 वर्ष। अगला प्रश्न देख लेते हैं, जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में अंतरिम सरकार का गठन कब हुआ? तो दोस्तों सितंबर 1946 में जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में अंतरिम सरकार का गठन किया गया था। अगला प्रश्न देख लेते हैं, देश के स्वतंत्रता स्वतंत्र होने के पश्चात संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई? तो पहली बैठक जो आयोजित की गई है वो है 31 अक्टूबर 1947 को की गई है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया? तो दोस्तों इसका जो अस्थायी सदस्य चुना गया है वो है सच्चिदानंद सिन्हा को चुना गया है, जब तक कार्यभार जो है पूरी तरह से किसी जो है स्थायी अध्यक्ष को ना दिया जाए। दोस्तों उस समय जो है फिर से संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष चुना गया तो वो था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगला प्रश्न देख लेते हैं, संविधान निर्माण की दिशा में पहला कार्य उद्देश्य प्रस्ताव का था जो 22 जनवरी 1947 को यह प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया? तो दोस्तों जो प्रस्तावना था उसे पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 22 जनवरी 1947 को संविधान के समक्ष प्रस्तुत किया था। तो दोस्तों अगला प्रश्न देख लेते हैं, भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में जो नियुक्त हुए हैं उस समय दोस्तों भारत के जो प्रथम राष्ट्रपति के रूप में जो है राजेंद्र प्रसाद का चुनाव किया गया था, वो संविधान सभा द्वारा चुना गया था। तो दोस्तों अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, भारत के नियंत्रक एवं महालेखक की नियुक्ति कौन करता है? तो महालेखक और उसकी जो है परीक्षा महालेखक की नियुक्ति जो की करता है वो राष्ट्रपति द्वारा चुना जाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, भारतीय संविधान के किस भाग को उसकी आत्मा के रूप में आख्या जो है प्रदान किया गया है? तो दोस्तों संविधान की आत्मा के रूप में जो प्रदान किया गया है वो है आप इसका प्रस्तावना। तो दोस्तों प्रस्तावना को ही क्या लिया गया है, संविधान की आत्मा के रूप में कहा गया है। तो दोस्तों अगर ये क्वेश्चन अगर पूछा जाता कि भीमराव अंबेडकर के अनुसार संविधान की आत्मा किसे कहा गया है, तो दोस्तों भीमराव अंबेडकर के अनुसार जो है अनुच्छेद 32 को संविधान की आत्मा के रूप में कहा गया। दोस्तों संविधान के अनुच्छेद 32 में क्या है कि अगर हमें मौलिक अधिकार का हनन होता है तो हमें न्यायालय में जाने का अधिकार है। वही क्या बताया गया है, वही है भीमराव अंबेडकर के अनुसार संविधान की आत्मा। तो दोस्तों इस तरह मैंने इस वीडियो में पूरे 50 क्वेश्चन को कवर किए हैं और दोस्तों जितने भी 50 क्वेश्चन बताएं वे भी वेरी इंपॉर्टेंट है, कभी ना कभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जा गया है दोस्तों। दोस्तों इस तरह आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने दोस्तों को Whatsapp ग्रुप में, Facebook ग्रुप में, इंस्टाग्राम पे जितने भी स्टडी मटेरियल ग्रुप है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि आपके जैसे तैयारी करने वाले जितने भी व्यक्ति हैं उन्हें भी इस वीडियो का फ़ायदा मिल सके। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको मेरे इस वीडियो के बारे में अगर कोई क्वेश्चन पूछना है, कोई बात समझ नहीं आती या करियर से संबंधित अगर कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं उसका आंसर आपको ज़रूर दूंगा दोस्तों। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो नीचे आपको रेड बटन दिखाई दे रहा होगा जिसमें लिखा होगा इसी तरह का सब्सक्राइब, और दोस्तों जैसे ही सब्सक्राइब करोगे और नीचे आपको साइड में एक बेल आइकॉन बन के आएगा, उसे क्लिक कर दें ताकि मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो दोस्तों आप आसानी से बिना किसी रुकावट के वॉच कर सकोगे और लगातार देखते रहोगे दोस्तों। तो इस तरह दोस्तों अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ लिंक आप डाउनलोड करना चाहते हो तो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से आप इसका पीडीएफ लिंक आसानी से डाउनलोड कर सकते हो दोस्तों। और दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा देखिए, इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.